Hello and welcome to the seventh lecture of History of Western Architecture series. इस सीरीज़ में हम बात कर रहे हैं western Architecture के हिस्ट्री के बारे में और ये सेवन्थ लेक्चर है अबाउट Renaissance Architecture. स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया है तो आप मेरा Telegram Channel archistudy ज्वाइन कर सकते हैं और इसमें इस लेक्चर या इससे प्रीवियस लेक्चर से रिलेटेड आपको पीडीएफ्स मिल जाएंगी, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अभी तक हमने History of western Architecture series में बात किया इन छह टॉपिक्स के बारे में, Mesopotamian, Egyptian, Greek, Roman, Romanesque and Gothic architecture के बारे में। ये सेवन्थ लेक्चर है अबाउट Renaissance Architecture. तो स्टार्ट करते हैं आज का topic Renaissance Architecture. Starting with the basic introduction in the Renaissance Architecture, हम देखेंगे ये जो Renaissance Architecture है ये मिडिल एजेस के बाद का आर्किटेक्चर है, यानी कि अभी तक जितने भी हमने आर्किटेक्चरल स्टाइल देखे थे वेस्टर्न वर्ल्ड के, वो हम उनको समराइज़ कर सकते हैं, वो अप टू मिडिल एजेस तक था। लेकिन ये जो Renaissance Architecture है ये फिफ्टींथ सेंचुरी से लेकर सेवनटीन्थ सेंचुरी के अर्ली तक, यानी कि हम कह सकते हैं अराउंड 200 ईयर्स का ये पूरा एक पीरियड था Renaissance Architecture का। इसमें रेनेसेंस डेवलप हुआ। लेकिन Renaissance Architecture का मीन क्या है, मतलब रेनेसेंस का यहाँ मतलब क्या हुआ? सिंपल सा एक रेनेसेंस का सिंपल मीनिंग है रिवाइवल, यानी कि revival of the ancient Greek and Roman. तो पहले पहले के टाइम में जो ग्रीक एंड रोमन में जो एलिमेंट्स, जो चीज़ें यूज़ हो, हो चुकी थी, Renaissance Architecture में जस्ट उसको रिवाइव किया गया है, या कह सकते हैं दोबारा से उसको यूज़ करके एक नई तरीके से उसको प्रेजेंट किया है। तो ये इसको समराइज वे में हम इसको ऐसे समझ सकते हैं Renaissance Architecture को just is a revival of ancient Greek and Roman architecture. साथ साथ इसमें कुछ एम्फसाइज किए हैं चीज़ें, जैसे कि सिमेट्री, प्रपोर्शन और ज्योमेट्री को यहाँ पर ज़्यादा एम्फसाइज किया है। यहाँ पर जो बिल्डिंग बनी है वो ज़्यादा सिमेट्रिकल है, ज़्यादा प्रपोर्शन, प्रोपोर्शनेट बिल्डिंग्स हैं और ज्योमेट्री का इन्होंने अच्छा खासा यहाँ पर यूज़ किया है रेनेसांस पीरियड में। और इसमें अ, कुछ और एलिमेंट्स हमें देखने को मिलेंगे अ, जो कि एक प्रॉपर अरेंजमेंट के साथ है, यानी कि उनका एक प्रॉपर ऑर्डर है जब उसको हम अरेंज करते हैं। अ, जैसे कॉलम्स हैं, प्लास्टर्स हैं, लिंटल्स, जो इतने सारे जो, अ, इनके एलिमेंट्स यूज़ किए गए हैं ये एक प्रॉपर अरेंजमेंट के साथ साथ हैं, राइट। इसमें सेमी सर्कुलर आर्चेस का भी यूज़ किया गया है, हेमिस्फेरिकल डोम्स का भी यूज़ किया है, नीचेस का भी यूज़ किया है। ऐसे बहुत सारे ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनको इन्होंने एक प्रॉपर अरेंजमेंट, प्रॉपर ऑर्डर या एक प्रोपोर्शनेट, अ, चीज़ों के तहत इसको यहाँ पे यूज़ किया गया है। तो ये सारी चीज़ें हो रही है Renaissance Architecture में।
Renaissance architecture जो स्टार्ट हुआ था वो इटली के फ्लोरेंस सिटी से स्टार्ट हुआ था। ये एक छोटा सा सिटी है उस टाइम पर इटली का फ्लोरेंस सिटी यहाँ से स्टार्ट हुआ और धीरे धीरे राइट मतलब बहुत ज़्यादा धीरे नहीं, लेकिन हाँ अपनी एक पेस पर ये पूरे इटली में फैल चुका। पूरे उस टाइम पर ही फिफ्टीन सेंचुरी के अराउंड पूरे इटली में ये फैल चुका था, अपना प्रभाव डाल चुका था। और इसके बाद ये आसपास के कंट्री जैसे फ्रांस हो गया, स्पेन हो गया, इन कंट्रीज़ में भी इसका इफेक्ट देखने को मिला है Renaissance Architecture. तो यानी कि ना सिर्फ ये इटली में, यानी इटली के बाहर भी इसका प्रेफरेंस देखने को मिला। और ये एक काइंड ऑफ इटालियन आर्किटेक्चर को हम इसमें समराइज कर सकते हैं। रेनेसेंस एक टाइप से इटालियन आर्किटेक्चर था। जो कंप्लीट Renaissance Architecture है वो 200 साल का था, लेकिन वो तीन फेजेस में डेवलप हुआ। पहला फेज जो हमें देखने को मिलता है अराउंड 100 ईयर का हमें फेज देखने को मिलता है, यानी कि ईयर 1400 से 1500 के बीच में। इसको हम कहते हैं अर्ली रेनेसेंस, यानी कि यहाँ पर रेनेसेंस जस्ट डेवलप होना शुरू हुआ था, या इस अर्ली रेनेसेंस के पीरियड को हम कह सकते हैं क्वांत्रोसेंटो ना। इसका एक और टर्म है, ये बहुत पॉपुलर टर्म है क्वांत्रोसेंटो, यानी कि ये एक अर्ली रेनेसेंस है, अराउंड 100 ईयर्स का ये टाइम पीरियड था। 100 ईयर के बाद यानी कि ईयर 1500 से 1525 तक का जो पीरियड है, यहाँ पे हाई रेनेसेंस का एक पीरियड है, या कह सकते हैं रेनेसेंस बहुत ज़्यादा हाइट पर चला गया था, ठीक है। तो ये सेकंड फेज था। और थर्ड फेज इसमें आता है मैनरिज्म का। ये भी अराउंड एटी ईयर्स का था, यानी 1520 से लेकर 1600 तक का था। तो ये अस्सी साल के अराउंड का एक टाइम पीरियड था मैनरिज्म का। तो ओवरऑल जो रेनेसेंस था इन तीन फेजेस में डेवलप हुआ था। एक एक फेजेस के बारे में हम बात करेंगे कि एक हर एक फेज में क्या चीज़ें डेवलप हुई थी। तो स्टार्ट करेंगे सबसे पहले अर्ली रेनेसेंस यानी क्वांट्रोसेंटो से। तो ये 1400 से 1500 के टाइम पीरियड में था, लेकिन यहाँ पे एक मेन जो चीज़ थी, यहाँ पर Renaissance Architecture के कुछ कॉन्सेप्ट्स या कुछ रूल्स यहाँ पे एक्सप्लोर हुए थे या डेवलप हुए थे, हम ये कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट डेवलप हुए थे Renaissance Architecture के, और कुछ नए फॉर्मूलेज भी यहाँ पर बने हुए बने थे। इन्होंने क्या किया पुराने टाइम में, यानी कि एंशिएंट ग्रीक और रोमन आर्किटेक्चर में कुछ डिटेल्स वहाँ से उन्होंने एडॉप्ट करी और उसमें कुछ ऑर्नामेंटेशन करके यहाँ पे दोबारा से अर्ली रेनेसेंस में उसे कह सकते हैं प्रेजेंट कर दिया। ये बहुत ज़्यादा फोकस्ड था ये आर्किटेक्चर अपने स्पेस को यूज़ करने, यानी कि उन्होंने स्पेस एज अ स्पेस को इन्होंने की एलिमेंट की तरह यूज़ किया अपने आर्किटेक्चर में, है ना, जो कि पहले मिडिल एजेस के जो आर्किटेक्चर में वैसा नहीं होता था, लेकिन यहाँ पर इन्होंने स्पेस को काफ़ी अच्छे तरीके से यूज़ किया और उन्होंने ऑर्गेनाइज किया एक प्रोपोर्शनल लॉजिक के साथ, यानी कि ऐसा ही नहीं रैंडमली एक स्पेस को डिज़ाइन कर दिया वहाँ पे बिल्डिंग डेवलप कर दी। तो उनके स्पेस में एक प्रॉपर एक प्रोपोर्शनल स्पेस था, पूरी मैथमेटिकल कैलकुलेशन के साथ उन्होंने वो स्पेस को वहाँ पे डिज़ाइन किया हुआ था। तो उनके इस टाइप की बिल्डिंग में हमें देखने को मिलता है एक, एक फॉर्म देखने को मिलता है, एक बेसिक फॉर्म यहाँ पे उन्होंने डेवलप करना शुरू कर दिया था अर्ली रेनेसेंस के टाइम पे। एक रिदम देखने को मिली थी उनके ज्योमेट्री में। तो ऐसे ही इन सारी चीज़ों को उन्होंने यूज़ करते हुए बहुत सारी ऐसी बिल्डिंग बनाई थी, जिसमें प्राइम एग्जांपल हम कह सकते हैं बेसिलिका डी सैन लोरेंजो, एक फ्लोरेंस में एक बेसिलिका है, ये इसको फिलिपो ब्रुनेलेस्की ने बनाया था। तो ये काफ़ी एक प्राइम एग्जांपल हम मान सकते हैं अर्ली रेनेसेंस के टाइम पीरियड का। इसके बाद सेकंड जो है 1500 से 1525 तक का जो टाइम पीरियड है वो रहा है हाई रेनेसेंस का, यानी कि यहाँ पे रेनेसेंस अपनी और ज़्यादा पीक पर हो गया था। यहाँ पे इन्होंने क्या किया, जो अर्ली रेनेसेंस में इन्होंने कॉन्सेप्ट और रूल्स को डेवलप किए थे उसको यहाँ पे इन्होंने बहुत ज़्यादा हाई प्रिसीजन के साथ फॉलो किया, यानी कि जो पहले यूज़ कर रहे थे उसको और ज़्यादा ग्रेटर श्योरिटी के साथ इन्होंने यूज़ किया और ज़्यादा प्रिसीजन के साथ यूज़ किया। तो नहीं बिल्डिंग जो बन रही थी अब यहाँ पे और ज़्यादा बढ़िया बन के आ रही थी। तो ये एक टाइम से काइंड ऑफ पीक टाइम था उनका जब हाई रेनेसेंस को यहाँ पे यूज़ किया गया था। यहाँ पर जो आर्किटेक्ट निकल के आता है ब्रेमांटे, वहाँ पे एक आर्किटेक्ट है, तो उन्होंने अपना क्लासिकल आर्किटेक्चर को कंटेम्प्रेरी आर्किटेक्चर में बनाया। नेक्स्ट यहाँ पर एक थर्ड फेज जो निकल के आएगा Renaissance Architecture का वो है मैनरिज्म। ये 1520 से अराउंड 1600 तक ये फेज था। यहाँ पे इन्होंने जो मैनरिज्म के आर्किटेक्ट है, बहुत फेमस आर्किटेक्ट मैनरिज्म मैनरिस्ट पीरियड में काम किए, माइकल एंग्लो। तो यहाँ पर इन्होंने क्या किया, जो अपनी बिल्डिंग्स थी उनको और ज़्यादा फॉर्म बेस्ड बिल्डिंग बनाई, यानी कि उनका फॉर्म जो है बिल्डिंग का आउटर शेप है उसको ज़्यादा एम्फोसाइज किया। एम्फोसाइज उन्होंने सॉलिड ज्योमेट्री का यूज़ करके एम्फोसाइज किया और बिल्डिंग्स के जो स्पेशियल रिलेशनशिप थे वो ज़्यादा फोकस्ड थे यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें और ज़्यादा डेवलप हुई मैनरिज्म पीरियड में।
और ज़्यादा इमेजिनेटिव बिल्डिंग्स बनने लगी जिसमें ज़्यादा रिदम्स हमें देखने को मिले थे। तो ओवरऑल यहाँ पर इन्होंने एक और जो चीज़ यहाँ पे यूज़ करी थी, एक प्लास्टर को यूज़ किया था जो कि एकदम बॉटम से लेके टॉप ऑफ द बिल्डिंग तक यहाँ पे गया था। ओके, एक बहुत बड़ा प्लास्टर को लिया इन्होंने, जो कि एक प्लास्टर एक टाइप से कॉलम्स है, राइट, आप इसको समझ सकते हैं, एक स्क्वायर कॉलम टाइप का रहता है, ये सर्कुलर नहीं है, स्क्वायर है। तो जो कि बेस यानी बिल्डिंग के बेस से लेकर टॉप ऑफ द बिल्डिंग गया फसाड में, तो इनके रोम की बिल्डिंग के डिज़ाइन में ये देखने को मिला। तो ज़्यादा वर्क होने लगा यहाँ पर, अब हम कह सकते हैं आउटर फॉर्म्स पर और फसाड को लेकर यहाँ पे ज़्यादा वर्क होने लगा मैनेरिस्ट पीरियड में। नेक्स्ट हम बात करेंगे इनके कैरेक्टरिस्टिक्स की, यानी कि Renaissance Architecture के अंदर कुछ ऐसे एलिमेंट्स जो डेवलप हुए उनके क्या कैरेक्टरिस्टिक थे। Starting with the element plan, यानी कि प्लान की अगर हम बात करें रेनेसेंस पीरियड में प्लान कैसे थे, तो रेनेसेंस बिल्डिंग्स जो थी रेनेसेंस के टाइम पीरियड में जो बिल्डिंग्स थी उनका जो प्लान था एक स्क्वायर प्लान हम कह सकते हैं कि एक काइंड ऑफ स्क्वायर प्लान था और सिमेट्रिकल अपीयरेंस था। जो प्लान था वो काफ़ी सिमेट्रिकल था, क्योंकि वहाँ पे उन्होंने कुछ प्रपोर्शंस और रूल्स को लेकर बिल्डिंग बनाई थी, तो उनके जो प्लान्स हैं वो एक प्रोपोर्शनेट प्लान रहता है और वो एक मॉड्यूल यानी हम कह सकते हैं एक बेंचमार्क्स को सेट करके वहाँ से वो प्रोपोर्शन मेजर करते हैं। अभी बेंचमार्क चर्च के केस में क्या था, जो चर्च की आइल्स रहती है उनकी जितनी विड्थ रहती है, मतलब आप कितनी विड्थ का आइल वहाँ पे डिज़ाइन करते हैं, तो उसके वो एज अ बेंचमार्क लेके पूरे चर्च का वहाँ पे प्लान बन रहा है। तो ये सारी चीज़ें स्टार्ट हुई थी पहले के टाइम पर, यानी कि अर्ली रेनेसेंस में, जो कि इन्होंने स्टार्ट किया एक आर्किटेक्ट फिलिपो ब्रुनेलेस्की ने। लेकिन आ, कभी भी वो अपने काम में इस चीज़ को बहुत अच्छे तरीके से प्रेजेंट नहीं कर पाए, यानी कि जो प्लान और फसाड का जो भी एक रिलेशनशिप है वो फिलिपो अपने काम में बहुत अच्छे से या फिर बहुत अच्छे से प्रेजेंट नहीं कर पाए। ये काम कैरी किया एल्बर्ट्री ने, ठीक है। एल्बर्ट्री ने जो सेंट एंड्रिया मंटुआ में जो सेंट एंड्रिया बना था, तो वहाँ पे ये पहली बार हमें देखने को मिला जो प्लान और फसाड का जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छे से यहाँ पे शो किया है एल्बर्ट्री ने। तो हम देख सकते हैं एल्बर्ट्री का जो सेंट एंड्रियाज जो बना था मंटुआ में, तो उनका जो प्लान और जो फसाड है वो काफ़ी हम कह सकते हैं कि मैच करता है, लेकिन फिलिपो के बिल्डिंग्स में वो हमें नहीं देखने को मिलता है। ऐसे पैलाडियो की बिल्डिंग में भी हमें सेम देखने को मिलता है। उनका विला कापरा जो था उसका जो प्लान और उसका फसाड है वो काफ़ी कह सकते हैं मैच कर रहा है एक दूसरे के साथ। तो ये प्लान एज अ एलिमेंट रहा। सेकंड, वहाँ पे जो फसाड हम यूज़ कर रहे हैं, यानी कि Renaissance Architecture के अंदर जो फसाड यूज़ किया है तो वो काफ़ी सिमेट्रिकल फसाड है, ठीक है। उनके वर्टिकल एक्सिस से वो सिमेट्रिकल है, यानी कि अगर हम वर्टिकल एक्सिस ड्रॉ करते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों मैच करेंगे, यानी सिमेट्री करेंगे। और चर्चेज में हमें पेडिमेंट देखने को मिलता है, यानी कि अगर चर्चेज के फसाड के ऊपर बात करें तो हमें यहाँ पे पेडिमेंट देखने को मिलता है। पेडिमेंट अगर आपने कभी नोटिस किया हो तो ये एक ट्रायंगुलर स्पेस को आ, हम पेडिमेंट कहते हैं, तो पेडिमेंट वहाँ पे देखने को मिलता है स्पेशली चर्चेज के फसाड में। उसके बाद आ, हमें बहुत सारे प्लास्टर्स देखने को मिलते हैं वहाँ पे रेनेसेंस के फसाड में। आर्चेस का भी यूज़ किया है, एंटाब्लेचर्स का भी यूज़ किया है, विंडोज़ का भी यूज़ किया है। तो ऐसी बहुत सारी कंपोनेंट्स का यहाँ पे यूज़ किया है फसाड में। डोमेस्टिक बिल्डिंग्स में हम देखेंगे कि कॉर्निस का भी यूज़ किया है, तो जो रूफ है वो सरमाउंटेड है कॉर्निस के साथ। इसको और अच्छे समझेंगे, देखो इस इमेज में हमें पेडिमेंट, ये वाला जो ट्रायंगुलर स्पेस है this is pediment, तो पेडिमेंट का यूज़ किया गया। इसके साथ साथ कॉलम्स का, जो कि डोरिक, आयोनिक और कॉर्नियंथल जो कॉलम्स है वो यहाँ पे यूज़ किया है। एंटाब्लेचर, यानी कि ये वाला portion this is called entablature, तो एंटाब्लेचर्स का भी यूज़ किया गया। आर्चेस का भी यूज़ किया, सेमी सर्कुलर आर्चेस का भी यहाँ पर यूज़ किया। रेजिडेंशियल बिल्डिंग की बात करें तो यहाँ पे कॉर्निस देखने को मिलेगा, जैसे ये वाले जो पोर्शंस हैं these are known as cornice, okay. तो ये कॉर्निस का भी यहाँ पे यूज़ किया गया है, आर्चेस का भी यूज़ किया है। तो ऐसे एलिमेंट्स को हमने एज अ फसाड में यहाँ पे यूज़ करते हुए देखा है Renaissance Architecture में। कॉलम्स एंड प्लास्टर एक नेक्स्ट एलिमेंट है, जो कि इन्होंने कॉलम्स इनका Tuscan, Doric, Ionic, Corinthian composite, तो ये सारे कॉलम्स यहाँ पे यहाँ पे यूज़ किए गए हैं Renaissance Architecture में। बात करें आर्चेस की, तो सेमी सर्कुलर आर्चेज या सेगमेंटल आर्चेस का यहाँ पे यूज़ किया है, और आर्चेस के सपोर्ट में, यानी कि आर्चेस के ऊपर हमें यहाँ पे एंटाब्लेचर्स भी देखने को मिलेंगे। जैसे ये आर्चेस है और आर्चेस के ऊपर ये entablature, mainly kind of arches के ऊपर भी एक तरह से लिंटल काइंड समझ सकते हैं हम इस एंटाब्लेचर्स को। ये एक टाइप से डिजाइनर एलिमेंट रहता है, ओके। तो ये कैपिटल और स्प्रिंगिंग लाइन के बीच में भी ये एंटाब्लेचर हो सकता है, ये वेरी करता है बिल्डिंग टू बिल्डिंग किस टाइप से यहाँ पे आर्चेज हैं। तो मेनली हमें यहाँ पे सेमी सर्कुलर आर्चेज देखने को मिलती हैं और उसके ऊपर entablature as their key component हमें देखने को भी मिलता है।
इसके बाद Renaissance Architecture में एक मेजर एक एलिमेंट जो हमने यहाँ पे देखा है that is vaults. यानी कि यहाँ पे जो वोल्ट्स यूज करी हैं वो रिब, रिब वोल्ट नहीं है, यानी कि इनके वोल्ट्स में हमें रिब्स देखने को नहीं मिलती। तो इस टाइप के वोल्ट्स को हम कहते हैं बैरल वोल्ट, जिस वोल्ट में, अ, रिब्स हमें देखने को नहीं मिलती, कुछ इस टाइप से ये वोल्ट्स देखने को मिलता है। कंप्लीट सेमी सर्कुलर वोल्ट्स है और ये एक टाइप से हम रूफिंग जब हम करते हैं किसी भी बिल्डिंग में, अ, Renaissance Architecture में हमने देखा है, तो रूफिंग के लिए यहाँ पर इस टाइप के वोल्ट्स को यूज़ किया गया था। डोम्स जो थे, अ, मिडिल एजेस तक के जो जितनी भी बिल्डिंग्स हैं वहाँ पे बहुत रेयरली यूज़ किया गया था डोम्स को। लेकिन जब बर्नेस्ली के डिज़ाइन में जो, अ, बेसिलिका डी सेंट मैरी का है, उसमें जब इन्होंने एज अ डोम को यूज़ किया, उसके बाद ब्रडामेंटे के सेंट पीटर्स बेसिलिका में, अ, उसके प्लान में उसके ऊपर जो डोम्स देखने को मिला, तो यहाँ से कॉन्फिडेंस गेन हुआ। तो यहाँ पर जो एक डोम को भी एज अ इंडिपेंडेंट एलिमेंट हम यूज़ करने लगे थे वहाँ पर Renaissance Architecture में, और उसके बाद डोम को भी एज अ एलिमेंट देखने को मिला था Renaissance Architecture में। तो स्टार्टिंग में मिडिल एजेस तक डोम इतना यूज़ नहीं हो रहा था, लेकिन यहाँ से डोम स्टार्ट हुआ और आर्किटेक्ट्स के बीच में एक कॉन्फिडेंस आया कि yes we can use dome too. तो डोम का यूज़ करने के बाद यहाँ पे ए, ए, एक टाइप से वो एलिमेंट बन चुका था डोम। सीलिंग्स अगर देखते हैं, अगर फ्लैट सीलिंग है तो कॉफर्ड सीलिंग्स यहाँ पे देखने को, उम, हमें मिलती है Renaissance Architecture में। मतलब एक काफ़ी एक डिज़ाइनर, अ, सीलिंग्स कह सकते हैं, काफ़ी डेकोरेटिव है और इसको टाइम टू टाइम रेनोवेट और पेंट वो करते थे सीलिंग्स को भी। अ, काफ़ी डिज़ाइनर चीज़ें यहाँ पे इन्होंने यूज़ करी थी ऑर्नामेंटेशन के तौर पर। एक और एलिमेंट यहाँ पर निकल के आता है वॉल्स। तो वॉल्स जो इंटीरियर था वॉल का वो काफ़ी फिनिश था, लेकिन आ, बाहर जो एक्सटीरियर की अगर बात करें वॉल्स की तो ये एशलर मैसनरी का यूज़ किया था। यहाँ पे मतलब इतना ज़्यादा प्लास्टर्स देखने को नहीं मिला था। और नॉर्मल बिल्डिंग्स की बात करें तो जो कॉइन्स थे उनको ज़्यादा एम्फेसाइज किया था। जो एक कॉइन्स हैं ये इस टाइप से जो कॉर्नर्स रहते हैं इसको हम कॉइन्स कहते हैं, तो यहाँ पे ज़्यादा एम्फेसाइज किया गया था। यहाँ पे रस्टिकेटेड कॉइन्स का यहाँ पे यूज़ किया गया था। ओके, तो बेसमेंट या ग्राउंड फ्लोर को, अ, ज़्यादातर ये रस्टिकेटेड, अ, ब्रिक से यहाँ पे यूज़ किया करते थे। एक तरह से उनका एक एलिमेंट था। जो इंटरनल वॉल्स थी वो काफ़ी स्मूथली प्लास्टर करी जाती थी और उनका जो सरफेस है उसको पेंट किया जाता था चॉक पेंट के साथ, और उसके अंदर जो वॉल्स हैं उसके अंदर फ्रेस्कोस बनाए जाते थे। मतलब एक काइंड ऑफ पेंटिंग्स रहती थी फ्रेस्कोस, आपने देखे होंगे। तो ये एक, अ, अ, म्यूरल है या फिर इसको कह सकते हैं फ्रेस्कोस, जो पेंटिंग्स इंटीरियर वॉल्स पर बनाई जाती थी, काफ़ी अच्छी लगती थी देखने में।
इसके बाद कुछ मेजर आर्किटेक्ट्स, यहाँ पे आर्किटेक्ट्स की बात करेंगे, यानी कि रेनेसेंस टाइम पीरियड में आ, कुछ मेजर आर्किटेक्ट्स थे, उनके कुछ मेजर वर्क थे जो हमें देखने को मिलते हैं इस टाइम पीरियड या फिर इस आर्किटेक्चरल टाइम पीरियड में। तो क्वांट्रोसेंटो यानी कि अर्ली रेनेसेंस के टाइम में एक बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत famous architect Philip Brunelleschi. Philip Brunelleschi काफ़ी इंपॉर्टेंट थे क्योंकि इन्होंने dome of the cathedral of Florence, यानी कि ये वाला डोम फ्लोरेंस के कैथेड्रल का डोम इन्होंने डिज़ाइन किया था। इसके साथ साथ डेगली हॉस्पिटल और पाजी चैपल, तो ये इनके फेमस वर्क हैं। इन्होंने इस टाइम पीरियड पे ये फेमस वर्क इन्होंने किया था। इन्होंने क्या किया था, जैसे कि हम बात कर रहे हैं यहाँ पे मैथमेटिकल ऑर्डर्स के साथ इन्होंने बिल्डिंग्स यहाँ पे डिज़ाइन करी। तो इन्होंने एक सिंपल सा एक रूल निकाला या फिर एक रूल नोटिस किया जो रोमन आर्किटेक्चर में था कि जो विड्थ है सेमी सर्कुलर आर्च की वो उसकी हाइट के ट्वाइस है। इसको समझ सकते हैं ऐसे, सेमी सर्कुलर आर्च की जो विड्थ है वो उसकी हाइट की ट्वाइस है। तो इन्होंने ये फॉर्मूला नोटिस किया रोमन आर्किटेक्चर में और इसके बाद अपना सिमेट्री और प्रोपोर्शन को यूज़ करते हुए अपनी बिल्डिंग्स में इन्होंने ये सारी चीज़ें यूज़ करी। और इनके फेमस वर्क जैसे कि हम बात कर चुके हैं, dome of the cathedral of Florence, Degli hospital and Pazzi chapel. तो ये इनके काफ़ी फेमस वर्क थे फिलिपो ब्रुनेलेस्की के। इसके बाद एक और आर्किटेक्ट हैं अर्ली रेनेसेंस में, माइकलेंजो। माइकलेंजो हम कह सकते हैं he was the first architect to work in Renaissance style outside the Italy. Italy के बाहर Renaissance Architecture में काम करने वाले ये पहले ऐसे आर्किटेक्ट थे। इन्होंने प्लाजो मेडिकी रिकार्डी, ये इनका एक फेमस वर्क है जो इन्होंने यहाँ पर डेवलप किया था। मैनरिज मैनरिज्म यानी कि जो लेट आर्किटेक्चर था बाद में, वहाँ पर एक बहुत फेमस आर्किटेक्ट माइकल एंग्लो, ये काफ़ी पॉपुलर है और I hope ये सब जानते हैं इन्हें, माइकल एंग्लो को। ये एक पेंटर, स्कल्पचर्स और आर्किटेक्ट, इस सारे काफ़ी इनके अंदर क्वालिटीज़ थी। तो इन ये एक बहुत मेजर आर्किटेक्ट के तौर पर ये मैनरिस्ट टाइम पीरियड में निकल कर आए। इनके जो कुछ फेमस वर्क थे वो थे Saint Peter Basilica. Vatican City में एक सेंट पीटर बेसिलिका है, उसका जो डोम है वो इन्होंने डिज़ाइन किया था और ये इनका काफ़ी फेमस वर्क है इन अगर बिल्डिंग्स के बारे में बात करेंगी। और इनके एक और इनका फेमस वर्क है लॉरेंटियन लाइब्रेरी। तो ये इनके दो बहुत ज़्यादा पॉपुलर मैनरिस्ट टाइम पीरियड के अंदर जो वर्क है माइकल एंग्लो के, ये काफ़ी पॉपुलर और काफ़ी कह सकते हैं काफ़ी अच्छे वर्क इनके माने जाते हैं ये।
हाँ, तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। I hope आपको समझ में आया होगा Renaissance Architecture कैसे डेवलप हुआ, उनके क्या की एलिमेंट्स और उनके आर्किटेक्ट्स के बारे में। तो I hope आपको इसमें इस वीडियो में कुछ सीखने को मिला होगा। और इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.